स्वाश्कार दोस्तों आउसी के चैनल में आपका स्वागत है आज मैं सिंगल कलर का ये खुबसूरत सा छोटी छोटी बूटी का पैटर्न लाई हूँ जो दो फंदे और दो लाइन का है इसे आप किसी भी प्रोजक्ट में अपलाई कर सकते हैं चाया जैन स्वेटर में बच् से ऐसा तो चलिए फेर्ण हम देखते हैं कि ये कैसे बनेगा मैं डिजाइन इसी के ऊपर बना रहे हूँ आप इसे पहली लाइन समझें तो ये डिजाइन का पहला लाइन है और सामने से पहला फंदा सीधा बुनेंगे या फिर स्लिप कर देंगे अब देखिए उन को ऐसे स फंदा सीधा बुनेंगे अब जो हमने चड़ाया है उसको वैसे पीछे की तरफ से लाएंगे और फिर उपर से घुमा के वापस दूसरी तरफ ले जाएंगे दो फंदा सीधा बुनेंगे फिर इसको वैसे पीछे की तरफ से उठाएंगे इस तरह उठाने में आसानी होगी और फिर इन दोनों फंदों को इसकी अंदर से निकालेंगे नेक्स्ट उपर से भूमा कर वापस दूसरी तरफ ले जाएंगे तो फंदा सीधा बुनेंगे इसे उठाएंगे और गिरा देंगे यही काम हमें करना है इन ही तो फंदों को हमें पूरी सलाए में दोराना है उनको उपर से घुमा कर वापस दूसरी तरफ ले जाएंगे तो फंदा सीधा बुनेंगे फिर उसके बाद चलाए हुए धागे को उठाएंगे और इन दोनों फंदों को इसके अंदर से निकालेंगे इसे गिरा देंगे फिर यही दो फंदा रिपीट करेंगे चड़ाया लास्ट फंदा सीधा रॉंग साइड से सभी फंदे उल्टे बुन लिया जाएंगे तब यही फंदा उल्टा फिर से देखिए पहले फंदे को स्लिप कर लेंगे अब उनको ऐसे ऊपर से लाएंगे और दूसरी तरफ लेते जाएंगे यह हमने जैसे जाली दिया जाता है वैसे कर लिया फिर दो फंदो को सीधा बुनेंगे एक दो अब इस धागे को उठाएंगे जो मैंने जाली के लिए बनाया था उसे उठाएंगे और इन दोनों फंदो के उपर से ऐसे गिरा देंगे अब इन ही दो फंदो को हमें पूरी सलाई में धुराना है उनको चढ़ा कर दूसरी तरफ ले जाएंगे दो फंदा सीधा बुनेंगे अब इसको उठाएंगे और ऐसी गिरा देंगे नेक्स्ट यही ऐसे ही हम रिपीट करेंगे धागे को चड़ा कर दूसरी तरफ ले जाएंगे, दो फंदा सीधा बुनेंगे, फिर इसे उठाएंगे, पीछे से उठाने में आसानी होती है, इसे उठाएंगे और इन दोनों फंदों के उपर से ऐसे गिरा देंगे फिर यही हम दो फंदा रिपीट करेंगे, उन चड़ा कर दूसरी तरफ ले जाएंगे, दो फंदा सीधा बुनेंगे, और फिर इसे उठाएंगे और दोनों फंदों के उपर से ऐसे गिरा देंगे, चड़ाया, दो फंदा सीधा बुना, इसे उठाया और दो फंदों के उपर वहुत खुबशूरत है। दो फंदा और दो लाइन का ये खुबशूरत पैटर्न। और इसे हैं किसी भी प्रोजेक्ति में अपलाई करunge कते हैं। चाहें डेरी स्वेटर में, जैन स्वेटर में, बच्चों के स्वेटर में, कैप में, हैट में, शॉक्स में, शूज में, किसी भी प्रजेक्ट में आप इसे अपलाई कर सकते हैं, आप इसे एज बॉर्डर भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बॉर्डर के रूप में भी ये बहुत ही को मेरा यह डिजाइन अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक शेयर और सब्सक्राइब थेंक्स फर वाचिंग